नमस्कार दोस्तों, दा यूटूब लॉग में फिर से आप सबों का स्वागत है आज मैं आपको दिखाऊंगा कि गाउद यहाथ ये बजार कैसे लगता है और बजार ओजगा होती है जहाँ पर आस्थान ये लोग अपनी जरुर्यत को पूरा करते है चाहे सबजी लेना हो, मीट मचली लेना हो या ऐसे कुछ भी समान जो आपके जिन्दगी में रोज़ान आपको जरुत ही उन सभी जरुत को बजार पूरी करती है चलिए मैं आपको सिझे ले चलता हूँ अब हम रास्ते के माध्यम से बजार की ओर जा चुके हैं ये बजार का intense gate है चहाँ पर मुर्गी, मचली, ये टब बे कितना सुन्दर मचली तैर रहा है ये मचली वाले मचवारा भाई कितने ठाट से खेनी बना रहा है ये मुर्गी बना रहा है और लोगों को सेवा कर रहा है फिर से मच्री वाले भाई कितने खुबसूरत अंदाज में मच्री को डेकोरिटीं किया है ये बजार का नजारा है जो आपको दिखाई दे रहा है भिंडी गाजर कूबी इन तमाम चीजों का यहाँ पर जो हरी सबजिया है एक लाइन से जो आस्थान ये किसान होते हैं वो किसान अपने खेतों में रात दिन सिद्दत के साथ मेहनत करते हैं और मेहनत करके जब सबजिया को उगाते हैं और उगा कर बजार मेलाते हैं और बजार से उनका जो विक्री होता है और वही विक्रिस उनका भरन पोशन होता है आप देख रहे हैं कि जितने बेचने वाले क पिसान भाई बहन है उससे कही ज़्यादा इनको लेने वाले हैं अब बजार के बात अब हो गई होटल का अगर बजार हो और बजार में होटल नहां जहां पकोडी कच्री बारा धुसका ये चीजे ना हो तो बजार का सोभा ही नहीं लगता है और ऐसे बजार जिससे आप को ज जो दिखाई दे रही है ये सभी सबजियां हैं ये बजार गाउदिहात का हाट है जो कि आसपास के सभी लोग इस बजार में आकर अपनी जर्रत को पूरा करते हैं और आने के बाद से आप देखिए कि इस होटल में कितने खुबसूरत तरीका से भाई लोग खाने के लिए बैठे हैं और मस्ती के साथ खार हैं और ये कडाही और जंजरी में ये कितना खुबसूरत अंदाज में पकोड़ी और खचरी को बॉइलिंग किया जा रहा है और इसको तीर स्टोल में थाली में बड़े-बड़े में रखा गया है और उसको कितने खुबसूरत अंदाजों मुस्कुरा कर उनको अपनी और लुभा कर अपनी जो भी कपड़े हैं उनको बेचने का काम कर रहे हैं ऐसे बजार में कुल्फी पानी पूरी वाले हर तरह के लोग यहां पर आते हैं और इसे यह कहाए कि एक परकार की अच्छी संचार होती है जो की बहुत खास है मैंं दिखाया कि यही गावदियात कि वाजार है और इस बजारों में इनसान की और भी ब्लोग को देखने के लिए दयूट्यूप ब्लोग को सब्सक्राइब करें साती लाइक करें और कॉमेंट सेक्रेम में आप प्यारी प्यारी बात हमारे साथ था साधा करें ताके मैं आपके लिए उस पर काफ़ी और भी वीडियो लेकर आऊँ अब तक के लिए बने रहे दा यूटूब ब्लॉग के साथ धम्यवाद